जय हिंद दोस्तों, welcome back my channel friend. Friend आज हम कवर करने वाले हैं last six months current affair series part two. इससे पहले मैंने Part फर्स्ट बना दिया है, जिन बच्चों ने नहीं देखा है तो उनके लिए मैं आई बटन साथ में डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप वहां से क्लिक करके Part फर्स्ट देख सकते हैं। फ्रेंड ये जो Current Affairs होंगे ये आपको हेल्प करने वाले हैं आपके कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, चाहे आप Delhi Police Constable की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप SSC की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप DSSSB की तैयारी कर रहे हो। ये जो Current Affairs होंगे आपको हेल्प करेंगे। जो आपके एग्जाम में पाँच या छः Current Affairs पूछे जाते हैं, आप इन जो भी मैं Current Affairs की सीरीज़ बना रहा हूँ ये मैं प्लेलिस्ट बना के डाल दूंगा अपने चैनल में भी, last six month current affairs के नाम से, वहाँ से भी देख सकते हो सारे Current Affairs जो ये आपको हेल्प करेंगे आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए। काफ़ी क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जो आपने पढ़े होंगे, आपका रिवीजन हो जाएगा। और जो ये Current Affairs हैं, कभी भी आप जब भी आपका एग्ज़ाम होना हो उसे दस दिन पहले, पंद्रह दिन पहले देख सकते हैं, ताकि आप एग्ज़ाम देने चाहें तो आपके जो Current Affairs कवर हो जाएं और जो भी क्वेश्चन आते हैं Current Affairs से पाँच या छः वो आप इजीली अटैम्प्ट करके आ जाएं। ठीक है, वही Current Affairs लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, एक बार आप लगाएंगे तो आपको पता चलेगा। ठीक है, तो मैं आपको दिखाऊंगा, पहले खुद से ट्राई करना है, अगर नहीं लगेगा तो ठीक है आप वीडियो कंटिन्यू करते रहना। अगर जो नहीं आ रहा आप लिख भी सकते हैं, नहीं तो कुछ टाइम के बाद उसको फिर से रिवाइज के तौर पे देख लेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। ठीक है, तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस की तरफ। इससे पहले मैंने तीस क्वेश्चन करा दिए थे, आज इकतीसवां क्वेश्चन है। सो फ्रेंड इकतीसवां क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो फ्रेंड राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बारह जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस की तरफ। किस महिला क्रिकेटर को June दो हज़ार तेईस के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो फ्रेंड ये है ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर हैं एशले गार्डनर, इनको आईसीसी की तरफ से प्लेयर ऑफ द मंथ दो हज़ार तेईस दिया गया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस की तरफ। दो जुलाई को नाबार्ड ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो फ्रेंड राइट आंसर है ऑप्शन सी, बयालीसवां स्थापना दिवस मनाया है नाबार्ड ने दो जुलाई को। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस की तरफ। Friend very very important question है, काफ़ी बार ही एग्जाम में देखा गया है, तो इसको आप नोट डाउन कर लें, नहीं तो इसको आप थोड़ा सा दिमाग में रखना है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स दो हज़ार तेईस के अनुसार भारत, भारतीय पासपोर्ट की रैंकिंग क्या है? तो फ्रेंड इस बारी भारतीय पासपोर्ट की जो रैंकिंग है वो है ऑप्शन ए अस्सी।
ठीक है, यहाँ पे आपको कंट्रियों की रैंकिंग दिख रही होगी, जैसे सिंगापुर पहले स्थान पे है, उसे 227 में से एक सौ बानवे नंबर मिले हैं। जर्मनी, इटली, स्पेन को 190 मिले हैं। ऐसे फ्रेंड जो जापान पहले कभी एक नंबर पर रहा करता था वो तीसरे पे चला गया है, जिसे मिले 189। ठीक है, तो टोटल 227 में से ये नंबर दिए जाते हैं, जिसमें भारत की जो रैंकिंग है वो 80 है इस बारी। ठीक है, हेनरी पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की तरफ। अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी 2023 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो फ्रेंड इस बारी जो अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी है वो दक्षिण कोरिया में की जाएगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो उसको भी आपको याद रखना है। दक्षिण कोरिया में अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी 2023 का आयोजन किया जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की तरफ। भारत ने हाल ही में किस देश के साथ नई पीढ़ी के सैन्य उपकरण विकसित करने के लिए समझौता किया है? तो फ्रेंड ये कौन सा देश है? तो आपको पता है फ्रेंड चीन के साथ हम ऐसे कोई समझौते कर ही नहीं सकते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन सी, फ्रांस के साथ हमने ये समझौता किया है, जिसमें हम नई पीढ़ी के जो है सैन्य उपकरण बनाएंगे साथ में मिलके। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस की तरफ। विंबलडन ग्रैंड स्लैम जीतने वाली पहली गैर वरीयता प्राप्त महिला खिलाड़ी कौन बनी है? फ्रेंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इससे पहले भी मैंने ये क्वेश्चन कवर किया है, तो ये आपको याद रखना है फ्रेंड, बहुत ज़्यादा चांसेस वाली एग्जाम में आने के। तो इनका नाम है मार्केटा वोंद्रोसोवा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 38 की तरफ। हाल ही में पीएम मोदी ने वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के इंटीग्रेटेड टर्मिनल का उद्घाटन किया, यह किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में है? तो फ्रेंड ये है ऑप्शन डी, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में है। इसका हाल ही में उद्घाटन हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा किया गया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस की तरफ। हाल ही में तीसरे जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों और केंद्रीय Bank गवर्नरों की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो फ्रेंड राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, गांधीनगर में। ठीक है, ये क्वेश्चन भी आने के चांस होंगे, जी ट्वेंटी से क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांस होंगे, तो मैक्सिमम क्वेश्चन कवर कर लेना ताकि कोई भी क्वेश्चन आए आप इजीली अटेम्प्ट कर लें। ठीक है, चलते हैं चालीस की तरफ। किस राज्य में हाल ही में चाचीन गार्जिंग उत्सव मनाया गया है? तो फ्रेंड ये जो उत्सव है ये बनाया गया है अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन बी।
चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस की तरफ। किस पुरुष क्रिकेटर को जून 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो इनका नाम है friend option C Wanindu Hasaranga, ये श्रीलंका के प्लेयर हैं, इनको ICC player of the month दिया गया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस की तरफ। युवा वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप की रिकर्व रिकर्व वर्ग में स्वर्ण जीतने वाली पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो फ्रेंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये पहले ऐसे बने हैं। जो चीज़ पहला बनता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, तो उसको आपको याद रखना है। ऑप्शन डी पार्थ सालुंखे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतालीस की तरफ। विश्व जनसंख्या दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो फ्रेंड राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 11 जुलाई को। 11 जुलाई को हम विश्व जनसंख्या दिवस मनाते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चवालीस की तरफ। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्रीय प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फ्रेंड चवालीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी के राजा रमन। के राजा रमन जो है अंतर्राष्ट्रीय वित्त सेवा केंद्र के प्राधिकरण के नए अधिक नए अध्यक्ष बने हैं। चलते हैं पैंतालीस क्वेश्चन नंबर की तरफ। राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारीकरण आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा option C justice A P Sahi को राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग के नए अध्यक्ष बनाए हैं। क्वेश्चन नंबर छियालीस है फ्रेंड, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने मोबाइल दोस्त ऐप लॉन्च किया है? तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर ने। जम्मू कश्मीर ने मोबाइल दोस्त ऐप लॉन्च किया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस की तरफ। रक्षा मंत्रालय ने भारतीय नौसेना के लिए कितने राफेल लड़ाकू विमानों की खरीद को मंजूरी दे दी है? तो फ्रेंड राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी 26 राफेल लड़ाकू जो लड़ाकू विमान है जो खरीदे जाएंगे आने वाले समय में वो है 26। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की तरफ। पैरा एथलेटिक्स विश्व चैंपियनशिप 2023 में किस भारतीय ने रजत पदक जीता है? तो फ्रेंड कौन सा भारतीय है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी निषाद कुमार ने। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की तरफ।
किसे हाल किसे हाल ही में गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधक पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है? तो फ्रेंड इंपॉर्टेंट है, याद रखना फ्रेंड, अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड काफ़ी ज़्यादा ये नाम चर्चा में रहा है, तो इसलिए आपको इसको याद रखना है। इनको गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंध प्रबंधन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पचास की तरफ। वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2023 भारत में पहली बार किस शहर में आयोजित हुआ है? तो फ्रेंड इंपॉर्टेंट है, ये पहली बार भारत में आयोजित हुआ है, तो जो आयोजन है वो नई दिल्ली में किया गया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन की तरफ। किस कंपनी ने बीमा के लिए दुनिया का पहला जनरेटिव एआई टूल लॉन्च किया है? तो ये दुनिया का पहला जनरेटिव एआई टूल है जो बीमा के लिए किया गया है। तो ये कंपनी है सिंप्लीफाई, ऑप्शन सी के द्वारा ही किया गया है, तो याद रखना ये पहला है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बावन की तरफ। भारतीय ओलंपिक संघ ने किस रेसलर को एशियाई खेलों के ट्रायल से छूट दे दी है? तो फ्रेंड ये है ऑप्शन सी बजरंग पुनिया को एशियाई खेलों के ट्रायल से छूट मिली है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन की तरफ। ऑस्ट्रेलियाई के किस शहर में कॉमनवेल्थ गेम 2026 की मेजबानी न करने का फैसला किया है? तो फ्रेंड ये ऐसा कौन सा शहर है जो नहीं करेगा 2026 की कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन? तो ऑप्शन सी विक्टोरिया सिटी है उनकी, जहां पर ये आयोजन नहीं किया जाएगा। तो आपको याद रखना ऑस्ट्रेलिया में 2026 के कॉमनवेल्थ गेम होने हैं और उनमें से भी विक्टोरिया के अंदर इन खेलों का आयोजन नहीं किया जाने वाला है। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन की तरफ। नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2023 के तीसरे संस्करण में पहाड़ी हिमालय राज्यों में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? तो फ्रेंड राइट आंसर होगा ऑप्शन सी उत्तराखंड। उत्तराखंड ऐसा राज्य रहा जो पहाड़ी हिमालय राज्यों में शीर्ष पर रहा है निर्यात तैयारियों में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन की तरफ। लिथुआनिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड राइट आंसर होगा ऑप्शन बी दिवेश उत्तम को लिथुआनिया में अगले भारत के राजदूत के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन की तरफ। एडीबी ने चालू वित्तीय वर्ष के लिए भारत की वृद्धि दर का अनुमान कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? तो फ्रेंड ऑप्शन बी 6.4 प्रतिशत पे इसको बरकरार रखा गया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन की तरफ। हाल ही में किस भारतीय राज्य में हरेला पर्व आयोजित किया गया है? तो फ्रेंड ये राज्य है ऑप्शन ए उत्तराखंड में इसका आयोजन किया गया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठावन की तरफ, भारत किस देश के साथ सैन्य अभ्यास नोमैडिक एलिफेंट 2023 में भाग लिया है? तो फ्रेंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नाम भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको ये, ऑप्शन सी मंगोलिया में। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट इसमें भाग लिया है मंगोलिया के साथ नोमैडिक एलिफेंट 2023 में। चलते हैं उनसठ की तरफ। I S S F shotgun world cup में किसने कांस्य पदक जीता है? तो फ्रेंड ऑप्शन ए पृथ्वीराज येंडीमन ने I S S F shotgun world cup में कांस्य पदक जीता है। फ्रेंड क्वेश्चन नंबर साठ है, ये लास्ट है। किसने हाल ही में national multi dimension poverty index जारी किया है? तो फ्रेंड ऑप्शन सी नीति आयोग ने जारी किया है। यहाँ पे सभी राज्यों के लिए रैंक।